Hi Everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों आज अगेन आपके सामने one of the most important and most beautiful video लेकर आ चुका हूं। एंड जैसे कि आप जानते हैं यार, हमारे सिक्स स्टैंडर्ड के लिए हम कंटिन्यूअस वीडियोस बना रहे हैं। सिक्स स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट और मैथ सब्जेक्ट का बहुत सारे चैप्टर्स कंप्लीट हो चुके हैं, आप हमारे चैनल के अंदर जाके देख सकते हो। और जो भी बच्चा अगर छठवीं से लेकर बारहवीं तक है वो पढ़ना चाहता है दोस्तों, तो हमारे चैनल पे ये सभी टाइप के हर एक स्टैंडर्ड के लेक्चर बाय लेक्चर वीडियोस हर एक सब्जेक्ट के प्रेजेंट है, आप लोग अच्छी तरीके से पढ़ाई कर सकते हो। ठीक है, तो आज अगेन एक बेहतरीन सिक्स स्टैंडर्ड के लिए वीडियो लेकर आया हूं। जैसे कि आप जानते हैं कि हिस्ट्री हमने स्टार्ट किया हुआ था पहला चैप्टर, तो पहला चैप्टर का नाम है दोस्तों The Indian Sub Continent. अब ये जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, इसमें ये चैप्टर में हमने पढ़ा था कि बेसिकली हमारा जो लाइक वर्ल्ड है वो कैसे बना था, उसमें हमने बात किया था कि क्या-क्या चीजें होती हैं, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के हमने बारे में बात किया था। एंड साथ ही में फिर हमने स्टार्ट किया था एक बेहतरीन टॉपिक जिसका नाम था जियोग्राफिकल फीचर्स ऑफ इंडिया। अभी जो इंडिया है, हमारा भारत जो देश है, हम बात कर रहे हैं इंडियन सब कॉन्टिनेंट की ना, तो जो भारत देश है ना, ये बहुत ही महान महान चीजों से घिरा हुआ है। और हम बात करेंगे ज्योग्राफिकल फीचर्स की, मतलब ज्योग्राफिकल पॉइंट ऑफ व्यू क्या-क्या चीज है। तो हमने टोटल छह चीज आपको बताई थी। हमारे इंडिया में ये छह चीज का बोलबाला बहुत ज्यादा है और यही छह चीजों की वजह से हमारे इंडिया को एक अलग तरीके से रिकॉग्निशन मिलता है, जो कि है दोस्तों सबसे पहले हिमालय। हमारा नॉर्थ की तरफ हिमालयाज है, आपको पता है बहुत बड़ा पहाड़ है हिमालय पर्वत, जिसको हम लोग बोलते हैं हमारे इंडिया का सबसे बड़ा पहाड़। और अगर हम बात करें जो माउंट एवरेस्ट है, ठीक है ना, लगभग उसी से अटैच्ड है और एक तरीके से पूरा हिमालय पर्वत का रेंज जो है वो बहुत बड़ा है। ये हमने स्टडी कर लिया था। फिर हमने देखा था plains of Sindhu, Ganga and Brahmaputra, ये तीनों नदी का संगम, तीनों नदी किस प्रकार से कहां कहां ट्रैवल करती है, कुछ नदी पाकिस्तान में भी जाती है, कुछ नदी ईस्ट की तरफ जाती है। तो ऐसे हमने पूरा डिस्कस किया था। हम हमारा लेक्चर नंबर टू देखोगे, आज तीसरा लेक्चर है ना, इसके पहले का लेक्चर नंबर टू देखना, ये टॉपिक्स हमने डिस्कस किया था। साथ ही में थार डेजर्ट, थार डेजर्ट राजस्थान में जो डेजर्ट आता है, थोड़ा गुजरात में भी आता है, ये हमने डिस्कस कर लिया था। तो basically starting from first one, second one and third one, ये हमने कंप्लीट कर लिया था प्रीवियस लेक्चर में, यानी लेक्चर नंबर टू जो था इसके पहले वाला, इसके हमने कंप्लीट कर लिया। तो आप जाके लेक्चर नंबर टू देख लो अगर आपने नहीं देखा है। और आज इस लेक्चर में, तीसरे लेक्चर में हम बात करेंगे डेक्कन प्लेट्यू क्या होता है, कोस्टल रीजन क्या होता है और आइलैंड क्या होता है, ये हमने डिस्कस करना है। और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक इंडियन सब कॉन्टिनेंट के बारे में थोड़ा बताना है और ये लेक्चर खत्म हो जाएगा और आज का जो चैप्टर है ये वाला इंडियन सब कॉन्टिनेंट, ये भी खत्म हो जाएगा। तो आप लोगों को बस थोड़ा सा ये वीडियो को एंड तक देख लेना है ताकि हर एक डाउट आपको क्लियर हो जाए, वीडियो को एंड तक देख लेना, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें डेक्कन प्लेट्यू की, आज का पहला टॉपिक डेक्कन प्लेट्यू है क्या, तो मैं आपको बता दूं डेक्कन प्लेट्यू दोस्तों ये एक ऐसा रीजन है जो ईस्ट और वेस्ट कोस्ट ऑफ इंडिया को कनेक्ट करता है एक तरीके से। देखो डेक्कन प्लेट्यू, प्लेट्यू का मतलब क्या होता है, पहाड़ी टाइप का, ठीक है, पहाड़ नहीं बोल सकते लेकिन पहाड़ी बोला जाता है, ठीक है, डेक्कन प्लेट्यू। तो ये क्या है, जो रीजन है ईस्ट और वेस्ट कोस्ट को जोड़ता है, क्योंकि आप एक चीज जानते हैं, अगर मैं हमारा एक इंडिया का नक्शा में बनाने की कोशिश करूं, मेरा डायग्राम थोड़ा सा अच्छा नहीं है दोस्तों, लेकिन फिर भी मैं कोशिश कर रहा हूं दोस्तों बनाने की, ठीक है ना। इस प्रकार से समझ लो ये हमारा इंडिया है, माफ कर देना मुझे क्योंकि ये देखो मैंने जस्ट एक रिप्रेजेंटेशन करने के पॉइंट ऑफ व्यू बनाया है, मेरा कोई भी इरादा नहीं है हमारे महान भारत देश को डिस्टर्ब करने का, उनके मैप को डिस्टर्ब करने का, लेकिन यहाँ पे मैं एक, एक एग्जांपल के थ्रू बता रहा हूँ। जैसे कि समझ लो कि आपको पता है ये नॉर्थ रीजन है, ये वेस्ट रीजन है, ये ईस्ट रीजन है और ये साउथ रीजन है। तो हमारा जो वेस्ट का इलाका है आप देखोगे तो ये पूरा कोस्टल इलाका है, जो हम लोग इसके बाद का जो टॉपिक है वो पढ़ने वाले कोस्टल रीजन। यहाँ पे समुद्र है, कौन सा, अरेबियन सी है, ठीक है। यहाँ पे अब बे ऑफ बंगाल है, ठीक है, तो ये भी आपका कोस्टल रीजन है। तो जैसे मैंने बोला कि हमारा जो डेक्कन प्लेट्यू है वो क्या करता है, ये पूरा जो ये है वेस्ट का जो कोस्टल रीजन है और साथ ही में जो यहाँ पे ईस्ट का जो कोस्टल रीजन है इसको जोड़ने का काम करता है। यानी ईस्ट और वेस्ट कोस्ट जो है, ये ईस्ट को, ये वेस्ट कोस्ट है, ये ईस्ट कोस्ट है, इन दोनों को जो जोड़ता है ये पूरा रीजन को हम लोग बोलते हैं दोस्तों डेक्कन प्लेट्यू। क्या बोलते हैं उस चीज को? कहा जाता है डेक्कन प्लेट्यू। समझ में आ गया दोस्तों? उम्मीद कर रहा हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा कि एग्जैक्टली मैं किस बारे में बात यहाँ पे कर रहा हूं, ठीक है ना। अब यहाँ पे मुद्दे की बात सुनो, डेक्कन प्लेट्यू क्या है वो समझा। अब कुछ और चीज है, जैसे कि एग्जांपल के तौर पर बात करें कि ये जो रीजन है इसमें जैसे मैंने बोला कि अरेबियन सी उसके वेस्ट में है, वैसे इंडियन ओशन उसके साउथ में है, क्योंकि जैसे मैंने डायग्राम बनाया था ये नीचे का पार्ट है हमारे इंडिया का, ये पूरा क्या है अरेबियन सी है, ये पूरा क्या है बे ऑफ बंगाल है, और नीचे क्या है इंडियन ओशन है, करेक्ट है। तो ये आपका हो गया ईस्ट कोस्ट, ये हो गया वेस्ट कोस्ट, और नीचे की तरफ ये जो पार्ट है ये पूरा इंडियन ओशन का पार्ट है। मतलब इंडियन ओशन साउथ में है, अरेबियन सी उसके वेस्ट में है और बे ऑफ बंगाल उसके ईस्ट में है। ये आपको याद रखना है, पूरा का पूरा मैप आपको याद हो जाएगा। क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों। अब यहां पे एक चीज देख लो यहां पे कि एक जो रीजन है it is surrounded by sea from three sides. अगर कोई भी रीजन तीनों साइड से समुद्र से घिरा हुआ है, जैसे कि यहां पे आप देखोगे नीचे का इंडिया का पार्ट है, तो यहाँ पे ईस्ट वेस्ट की तरफ अरेबियन सी है, ईस्ट की तरफ बे ऑफ बंगाल है, और नीचे जो है साउथ की तरफ इंडियन ओशन है। मतलब तीनों के तीनों साइड से हमारा जो इंडिया का नीचे वाला पार्ट जो है वो तीनों के तीनों साइड से समुद्र से घिरा हुआ है, बीचों बीच में आ रहा है। तो ऐसे जगह को ही बोला जाता है दोस्तों पेनिनसुला। क्या कहते हैं उसको? पेनिनसुला कहते हैं कि if any region is surrounded by sea from the three side, तीनों साइड से समुद्र से घिरा हुआ जो रीजन होता है उसको पेनिनसुला कहा जाता है। ये आपको ध्यान में रखना। और जो माउंटेन होते हैं, माउंटेन रेंजेस जो है इनके अंदर, यानी कि जो पूरा का पूरा जो नीचे का एरिया जिसको हम लोग डेक्कन प्लेट्यू बोलते हैं, यही पूरा पेनिनसुला जो है ना, इसको डेक्कन पेनिनसुला कहा जाता है, ठीक है ना। क्या कहते हैं दोस्तों? डेक्कन पेनिनसुला, जो कि है डेक्कन प्लेट्यू। अब ये जो है यहाँ पे आप देखोगे तो माउंटेन रेंज भी आते हैं, विंध्या और सातपुड़ा, ये हमारे नॉर्थ साइड में आते हैं डेक्कन प्लेट्यू के। हमारा ये जो नॉर्थ जो पूरा जो रेंज है ये, ये पूरा डेक्कन प्लेट्यू जो है ना, इसके नॉर्थ की तरफ, यानी कि लगभग आप देखोगे महाराष्ट्र से शुरू होता है पूरा, दैट इज विंध्या रेंज और सातपुड़ा रेंज, ये आपने सुना होगा, ठीक है ना। तो डेक्कन प्लेट्यू में बिलोंग करता है, और यहीं पे सह्याद्री माउंटेन रेंज भी है जो कि और वेस्ट की तरफ है। आप देखोगे ना ये पूरा जो वेस्टर्न, वेस्टर्न इलाका जो होता है पूरा आ, इंडिया के जो समुद्री तट का जो वेस्ट वाला जो समुद्री तट है उसके जो आसपास का इलाका है उसको हम जो रेंज है, जो वहां पे जो पहाड़ी का रेंज है उसको बोलते हैं सह्याद्री माउंटेन रेंज। और यही सह्याद्री माउंटेन रेंज को कहा क्या, क्या कहा जाता है, वेस्टर्न घाट्स भी कहा जाता है। हम लोग बोलते हैं ना कि वेस्टर्न घाट्स।
हमारी महाराष्ट्र की शान, ठीक है, वेस्टर्न घाट भी है। और डेक्कन प्लेट्यू जो है ना, ये एक और बहुत ही अच्छा था, मतलब एम्पायर जो था हम लोग का, जैसे अर्लियर टाइम्स में चला आ रहा है मौर्य एम्पायर, उस टाइम का भी एक पार्ट रह चुका है, ठीक है, क्लियर है। तो ये था कुछ इंफॉर्मेशन किसके बारे में, डेक्कन प्लेट्यू के बारे में। उम्मीद करता हूँ डेक्कन प्लेट्यू क्या है, कैसे होता है, इनके अंदर क्या-क्या चीजें आ जाती है, ये हमने डिस्कस कर लिया बहुत ही अच्छे तरीके से। बहुत सिंपल सा टॉपिक था, कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स याद रख लेने आपको बस, और कुछ नहीं। एग्जाम में आता है write a short note on Deccan plateau, तो आराम से आप लिख सकते हो, ठीक है। चलो नेक्स्ट टॉपिक पे जाते हैं। यहाँ पे अगला जो टॉपिक है वो है दोस्तों कोस्टल रीजन। अब यार ये कोस्टल रीजन क्या होता है, जैसे मैंने बोला कि हमारा जो इंडिया था उसके नीचे वाला पार्ट की अगर मैं बात करूं, ये तो हमारा ऊपर का पार्ट है, ये नीचे वाला पार्ट यहाँ पे क्या है, पूरा अरेबियन सी है, समुंदर है, यहाँ पे बे ऑफ बंगाल है, और यहाँ पे क्या है, इंडियन ओशन। मतलब तीनों के तीनों साइड से ये जो पर्टिकुलर रीजन है इंडिया का नीचे का, ये पूरा घिरा हुआ है। तो कोस्टल रीजन का मतलब क्या होता है, समुद्र तट। समुद्र तट मतलब जहां पे समुद्र होता है उसके आसपास, जिसको हम लोग बीचेस बोलते हैं ना, हम लोग बीच पे घूमने जाते हैं, करेक्ट है। तो यहां पे पूरा समुद्र है, यहां से शुरुआत हो रहा है, मतलब ये पूरा आपका क्या है, ये पूरा आपका क्या है, कोस्टल रीजन होगा। ये पूरा क्या होगा, समुद्र तट होगा, कोस्टल रीजन होगा। तो एंशिएंट इंडिया में अगर बात करूं तो यही समुद्र तट के रास्ते से क्या होता था, ट्रेड रिलेशन होता था, क्योंकि व्यापार एक टाइम था उस, आज, आज के जमाने में हमारे पास एरोप्लेन है, हमारे पास बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियां हैं, तो हम लोग भेज सकते हैं। लेकिन अर्लियर टाइम्स में क्या होता था कि समुद्र के रास्ते से ही ट्रेड होता था, समुद्र के रास्ते से ही सबसे ज्यादा व्यापार होता था, क्योंकि शिप्स बनाए जाते थे। आप देखोगे तो हमारे शिवाजी महाराज के टाइम से ही, शिवाजी महाराज को ही फादर ऑफ द नेवी कहा जाता है हमारे इंडिया के, क्योंकि उन्होंने वही एक ऐसे व्यक्ति थे जिनका दिमाग चला और समुद्र के ऊपर वो अपने जहाज बना के उसके ऊपर सैनिक भेजा करते थे और व्यापार वगैरह भी हुआ करता था, ठीक है ना। तो ट्रेड रिलेशन जो वेस्टर्न कंट्रीज से हमारा था, हमारा कुछ सामान बाहर देश जाता था, बाहर देश का कुछ हमारे पास आता था, तो ये सब चीज समुद्र के रास्ते से होता था। और ये जो रीजन था उसमें, जिसको कोस्टल रीजन कहा जाता है, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता था। और ये कब से चला आ रहा है, from the time of the Harappan civilization. सोचो कितना पुराना बात है, जब पहला प्रॉपर सिविलाइजेशन देखा गया था उसका नाम हड़प्पा सिविलाइजेशन रखा गया था, ठीक है। तो तब से चला आ रहा है। और ट्रेड जो है ना, ये समुद्र के रास्ते से ही किया जाता था, ऐसा बोला जाता है। और बाद में धीरे धीरे बंदरगाह बनाए गए, सी पोर्ट्स बोलते हैं ना, बंदरगाह। जैसे कि आपको पता है, समझ लो यहाँ पे मुंबई है, तो ये मुंबई का जो रीजन होगा, यहाँ पे एक बंदरगाह है मुंबई हाई करके, ठीक है। ऐसे बहुत सारे बंदरगाह है। बंदरगाह मतलब क्या होता है, बड़े बड़े शिप्स जहां पे रुकते हैं आके, जैसे एयरपोर्ट होता है ना, एरोप्लेन जो होता है कहां पे आके रुकता है, एयरपोर्ट पे रुकता है। वैसे समुद्र पे जो जहाज होते हैं, जो बड़े बड़े शिप्स होते हैं, वो कहां पे रुकेगा, सी पोर्ट पे रुकता है आके। कहां पे रुकता है, सी पोर्ट पे रुकता है। और यही सी पोर्ट को क्या कहते हैं हिंदी में, बंदरगाह कहते हैं। करेक्ट है, क्लियर, समझ में आ गया। अब ये सब चीज बनाए जाने लगे क्योंकि यार समुद्र में जो जहाज जा रहे हैं वो कहां पे रुकेंगे, बंदरगाह पे रुकेंगे। तो वहां पे अलग अलग जगह पे पूरा कोस्टल रीजन जो हमारा साउथ साइड का पूरा वेस्ट से लेके साउथ से लेके ईस्ट तक जो फैला हुआ है, वहां पे अलग अलग सी पोर्ट्स बनाए जाने लगे। और जो कोस्टल रीजन था ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया था हमारे व्यापार के लिए, क्योंकि व्यापार करना पहली बात तो मुश्किल था, लेकिन उसको आसान किसने बनाया, समुद्र के रास्ते ने, कोस्टल रीजन ने बना दिया, ठीक है। अब लैंड तो हमारे पास है आज भी, एयर का रूट हमारे पास है, लेकिन उस जमाने से लेके और अभी तक आप देखोगे तो सी रूट सबसे ज्यादा यूज में आता है, मैक्सिमम यूज सबसे ज्यादा समुद्र का ही होता है। अगर आप थोड़ा सा रिसर्च करोगे तो सबसे ज्यादा जिसके थ्रू सप्लाई होता है कोई भी सामान या फिर कोई भी चीज का ट्रेड होता है, व्यापार होता है, बिजनेस होता है, सामान इधर उधर से जाता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है, वो समुद्र के रास्ते से ही होता है। समुद्र पे बड़े बड़े शिप्स होते हैं, उसमें बड़े बड़े कंटेनर्स, जो ट्रेलर होती है ना, ट्रेलर्स, बड़े बड़े कंटेनर होते हैं, ठीक है, जैसे मालगाड़ी के ऊपर ट्रेलर्स रख के जाते हैं कंटेनर्स, वैसे कंटेनर्स आप देखोगे बहुत ज्यादा बड़े बड़े शिप्स में रख के पहुंचाए जाते हैं और वो इजी भी होता है, सेफ होता है और सबसे इंपॉर्टेंट चीज इकोनॉमिकल होता है, पैसे बचाता है। एरोप्लेन से ज्यादा पैसा खर्च होता है सामान पहुंचाने में, लेकिन शिप से कम होता है, ठीक है, समझ में आ गया। चलो नेक्स्ट एंड लास्ट जो कि है छठा, जिसको हम लोग बोलते हैं आइलैंड्स इन द सी। समुद्र में बहुत सारे आइलैंड है। आइलैंड का मतलब क्या होता है? समुद्र है, चारों बगल समुद्र है, पानी ही पानी है, लेकिन बीच में कुछ जमीन है, जमीन का टुकड़ा। वो जमीन छोटा हो सकता है, मतलब आपका जो शहर होगा उतना बड़ा भी हो सकता है, हो सकता है बहुत छोटा हो, ठीक है ना, 50-60 किलोमीटर का रेडियस भी हो सकता है, 100 किलोमीटर का भी हो सकता है और 500 किलोमीटर का भी हो सकता है, तो डिपेंड करता है। हम बात करेंगे इंडिया के आइलैंड की। तो हमारे इंडिया में अंडमान और निकोबार सबसे फेमस आइलैंड माना जाता है, बे ऑफ बंगाल में है, ठीक है। लगभग अगर हम बात करें, यह हमारा जो नीचे का पार्ट है ये पूरा का पूरा क्या है, बे ऑफ बंगाल है, ठीक है। तो बे ऑफ बंगाल के जस्ट यहीं पे कहीं पे क्या है, अंडमान का, अंडमान एंड निकोबार के बहुत सारे आइलैंड्स है, ठीक है ना। ये पूरा क्या है, अंडमान एंड निकोबार के आइलैंड्स होंगे। वैसे लक्षद्वीप जो है वो अरेबियन सी में है, यहाँ पे क्या है आपका अरेबियन सी, तो लक्षद्वीप कहीं पे यहीं पे होगा, ठीक है। अरेबियन सी में पाया जाता है क्या, लक्षद्वीप। और ऐसे आप देखोगे तो इंडियन ओशन, अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल के मिक्सचर से बहुत सारे वहां पे आइलैंड्स पाए जाते हैं हमारे इंडिया में, ठीक है। और आइलैंड जो है ना ये बहुत इंपॉर्टेंट है सी रूट्स के लिए, समुद्र के रास्ते के लिए, सी रूट्स बनाने के लिए और ट्रेड व्यापार के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कौन, आइलैंड। क्लियर है, समझ में आ गया? तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। ये हो गया हमारा टॉपिक जो कि था बचा हुआ फिजियो, फिजियोग्राफिकल या फिर जियोग्राफिकल रीजंस की मैं बात करूं इंडिया के, तो लास्ट के जो तीन थे, डेक्कन प्लेट्यू था, इसके पहले का कोस्टल रीजन और ये हमने आइलैंड पढ़ लिया। ये हमारा टॉपिक इसी के साथ समाप्त होता है। लेकिन एक और टॉपिक बचा हुआ है जो कि एक चैप्टर का भी नाम है, आप देखोगे तो The Indian Sub Continent. अब ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात करें, जो हमारा भारत देश है या फिर भारत का जो कॉन्टिनेंट है, ठीक है ना, कॉन्टिनेंट तो नहीं बोलना चाहिए क्योंकि हमारे पास सिर्फ सेवन कॉन्टिनेंट है पूरे वर्ल्ड में, लेकिन हमारा इंडिया भी एक कॉन्टिनेंट से कम नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारे इंडिया के आसपास के जो भी देश है, अगर आप बोलोगे ये भी कभी ना कभी एक टाइम पे इंडिया के ही पार्ट थे, ठीक है। कैसे बताता हूं। अब जैसे कि इंडियन सब कॉन्टिनेंट की मैं बात करूं, आज के डेट में अफगानिस्तान, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान, बांग्लादेश, भूटान हो गया, श्रीलंका हो गया, ये सभी के सभी ना एक जमाने में हमारे इंडिया के ही पार्ट थे, अखंड भारत बोला जाता था, ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट था, ठीक है। लेकिन धीरे धीरे क्या हो गया, due to some politics and due to some internal issues धीरे धीरे ये कंट्री स्प्लिट हो गए। लेकिन आज भी इन कंट्री को अगर जोड़ दिया जाए तो ये टुगेदर क्या फॉर्म करता है, पूरा का पूरा साउथ एशिया को फॉर्म करता है। हमारा एशिया एक कॉन्टिनेंट है, हम एशिया के कॉन्टिनेंट में रहते हैं। इंडिया जो कंट्री है वो एशियन कॉन्टिनेंट में आता है, लेकिन पूरा का पूरा ये जो कंट्रीज को अगर जोड़ दिया जाए तो पूरा साउथ एशिया बनता है, ठीक है। और साथ ही में चाइना एक बड़ा कंट्री था और म्यांमार है, ऐसे कुछ अलग कंट्रीज भी है, लेकिन कहीं कहीं ना कहीं हमारा जो भारत देश है वो बहुत बड़ा हुआ करता था, इसीलिए इसको इंडियन सब कॉन्टिनेंट कहा जाता है और ये सब देश उसमें आते हैं। अर्लियर जमाने में, पहले के जमाने में हड़प्पन सिविलाइजेशन, मोहनजोदारो, ये सभी चीज भी हुआ करते थे इंडियन कॉन्टिनेंट में, लेकिन आज के डेट में ये कहां पे है, पाकिस्तान में है, क्योंकि आफ्टर द पार्टीशन 1947 के बाद अलग अलग हो गए ना, इंडिया अलग हो गया, पाकिस्तान अलग हो गया, लेकिन पहले तो पाकिस्तान अपना ही था, ठीक है ना। तो जब ये हड़प्पा सिविलाइजेशन जो उस टाइम पे था, मोहनजोदारो था, आपने मूवी भी देखा होगा, इसके ऊपर मूवी बना हुआ है। ये सब आज के डेट में ना अलग होने के बाद क्या हो गया, पाकिस्तान में आ गया है, ठीक है।
क्लियर है, समझ में आ गया? तो यही सब था दोस्तों हमारे इस चैप्टर में, हमने पूरी तरीके से अच्छी तरीके से आपको ये चीज पढ़ा दिया है और उम्मीद करता हूं कि आपको ये चैप्टर बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। तो चलो आज के लिए ये वीडियो इतना ही है, उम्मीद करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा और ये चैप्टर इसी के साथ समाप्त होता है। लेकिन टेंशन बिल्कुल मत लेना, ऐसे और भी चैप्टर्स हम कंटिन्यूसली लेकर आएंगे। साइंस और मैथ्स के वीडियोस तो आपको मिल रही होंगे कंटिन्यूसली हमारे चैनल के ऊपर, पांच पांच छह चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, आप बस देखते रहो, पढ़ाई करते रहो, अच्छे तरीके से मार्क्स लेके आते रहना, ठीक है। तो आज के लिए इतना। ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कॉमेंट करना, वीडियो पसंद आया अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर देना। और अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यार, तो फटाफट से हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, बाजू में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि फ्यूचर में हम कभी भी कोई भी वीडियोस को अपलोड करेंगे तो आप लोगों को नोटिफिकेशंस मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो जल्दी मिलेंगे हमारे न्यू वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.